वालेकुम जी। तो जैसा कि आपके साथ पिछले हमने वीडियो में स्पंज केक बनाने की रेसिपी शेयर की थी और अब हम उसको आज विप क्रीम से डेकोरेट करेंगे। तो उसके लिए विप क्रीम हमने ली है एक कप के बराबर, उसको अच्छा सा हमने बीट कर लेना है और उसमें वन वन टेबल स्पून करके तीन टेबल स्पून हमने इसमें चीनी ऐड कर देनी है। एक साथ ही आपने ऐड नहीं करनी है, थोड़ी थोड़ी करके ऐड करनी है। तो इसको अच्छे से आपने बीट कर लिया है और क्रीम जो है वो हमारी यख ठंडी होनी चाहिए। आपने उसको ओवरनाइट जो है फ्रिज में रखना है। जितनी ज़्यादा क्रीम ठंडी होगी उतनी हमारी जो बीटिंग है वो कम टाइम में हो जाएगी। तो पाँच मिनट हमारे लगे थे और क्रीम हमारी अच्छे से बीट हो गई है। ये देखें बिल्कुल हमने स्टिफ इसको बीट करना है, बीट कर लिया स्टिफ हमने इसके होने चाहिए। तो ये देख सकते हैं आप, अब हमारी विप क्रीम रेडी हो गई है और ये इतनी विप है कि हम अगर अपना बर्तन उल्टा भी कर देंगे तो ये अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलेगी। तो अब हमारी क्रीम जो है वो बीट होकर रेडी हो गई है और केक जो है वो भी हमारा बिल्कुल ठंडा होना चाहिए रूम टेम्परेचर पे। तो अब हम ऊपर से जो इसके एजेस हैं वो अच्छे से काट लेंगे, इसको लेवल कर लेंगे। तो अब हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे, दो में करें तीन में करें वो आपकी मर्ज़ी है। तो इसको हमने तीन पीसेस में कट कर लिया है। और अब सबसे पहले वाला जो पीस है उस पर थोड़ी सी हम व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे ताकि वो सेट हो जाए, अपनी जगह से हिले नहीं। और फिर ऊपर शुगर सिरप अप्लाई करेंगे। सिंपल हमने जी पानी में शुगर डाल के चीनी डाल के पका लिया था और जब वो ठंडा हो गया हमने उसको अप्लाई कर दिया अपने केक पे। और अब हम ऊपर जो हमने अपनी क्रीम विप करके रखी थी वो अप्लाई कर दी है। इसी तरह अब हम सारी लेयर्स पे रखते जाएंगे। पहले शुगर सिरप अप्लाई करेंगे और फिर बाद में व्हिपिंग क्रीम अप्लाई करते जाएंगे। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जी मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपने पहले ही से किया हुआ है तो जी आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया दिल से। तो माशाल्लाह से हमने इसको अच्छे से कोटिंग कर ली है, अपनी व्हिपिंग क्रीम इस पर अप्लाई कर दी है अच्छे से। तो हम इस पर कोई डिज़ाइन वगैरह नहीं बना रहे हैं, सिंपल ये बेसिक जो केक अपने घर में बनाना चाहते हैं और उन वो मुश्किल से डिज़ाइन देख के कहते हैं कि ये हम कैसे बनाएंगे, तो मैंने उनके लिए बेसिक केक बनाने की रेसिपी शेयर की है। तो सिंपल चॉकलेट ऊपर ग्रेट कर देंगे हम अच्छे से। इसको हमने बिल्कुल लेवल नहीं किया है, बस चारों साइडों से आपने केक को अच्छे से कवर कर दिया है अपनी व्हिपिंग क्रीम से। और बस ऊपर से अब हम चॉकलेट इस पर ग्रेट की हुई डाल देंगे। आप छुरी की मदद से भी इसको कट करके चॉकलेट्स ऐड कर सकते हैं। तो सारी चॉकलेट हमने ऊपर अच्छे से ऐड कर दी है। मैंने आपको दोनों तरीक़ों से बता दिया है, ग्रेट करके भी और छुरी की मदद से भी। जो आपको तरीका अच्छा लगे जी वही लग आप अप्लाई करें। और फिर हम साइडों पर भी थोड़े थोड़ी सी चॉकलेट जो है वो अप्लाई करते जाएंगे ताकि बहुत अच्छी सी हमारी लुक आए। और फिर इसको सेट होने के लिए हमने फ्रिज में रख देना है दो घंटे के लिए। और दो घंटे के बाद हमारा केक जो है बहुत अच्छा सा सेट हो जाएगा। तो अब आपको भी बेकरी जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ओकेजन हो, किसी की बर्थडे हो, एनिवर्सरी हो, आप घर में ही केक बनाएं। तो अब दो घंटे हो गए थे हमें केक को रखे हुए फ्रिज में। तो अब हम इसको कट कर लेंगे और माशाल्लाह से बहुत अच्छा सा हमारा केक जो है वो घर पे ही रेडी हो गया है, बिल्कुल कम बजट में। तो ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल बाज़ार वाली लुक आ रही है ना।
तो आप भी घर में ही बनाएँ और केक इंजॉय करें जी। तो इंशाल्लाह जी आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और जाते जाते लाइक करते जाना है। अल्लाह हाफिज़ जी।